नमस्कार, मैं praveen bajpai अपने यूट्यूब चैनल math with praveen bajpai पे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। SSC CGL 2022 वाले जो एस्पिरेंट हैं उनकी वैकेंसी के रिगार्डिंग एक और डिपार्टमेंट का आरटीआई का रिप्लाई आ चुका है और यहाँ पे जो वैकेंसी रिपोर्ट की गई है आरटीआई के रिप्लाई में, ये वैकेंसी उतनी है जितना जो इस स्क्रीनशॉट एक वायरल हो रहा था वैकेंसी का, जिसमें 37,800 कुछ वैकेंसी आपकी शो हो रही थी, तो उससे ये मैच कर रहा है बिल्कुल। तो ये कंफर्म अब हो जाता है कि आपकी जो वैकेंसी है वो 37 से 38 हज़ार के बीच में रहने वाली हैं। तो इसके बेसिस पे 4 लाख से ज़्यादा बच्चों को यहाँ पे मौका मिलेगा tier-2 exam देने का। तो जाहिर सी बात है कि जो Mains का एग्जाम है वो डिफरेंट शिफ्ट्स में होगा। उसके अलावा tier-1 का जो result है उसके रिगार्डिंग एक अपडेट है कि tier-1 का जो result है वो बहुत जल्द आने वाला है। तो कब तक आ सकता है आपका result, उसके बारे में भी यहाँ पे हम बात करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको वो आरटीआई का रिप्लाई दिखा देता हूँ। तो आप लोग देख पा रहे होंगे ये जो आरटीआई का रिप्लाई है वो 31/1/2023 यानी कि कल आपका आया है। तो यहाँ पे जो वैकेंसी है, यहाँ पे पॉइंट नंबर 1 में बताई गई है vacancy requisitions for filling up 765 vacancies for the post of divisional accountant through SSC CGL 2022 have been placed by this office with the Staff Selection Commission। यानी कि डिविजनल अकाउंटेंट की जो वैकेंसी है वो 765 है, जिसमें यूआर की 315 है, ईडब्ल्यूएस की 75 है, ओबीसी की 205 है, एससी की 114 है, एसटी की 56 है। और इवन ये तो वैकेंसी मैच कर ही रही है, साथ ही साथ यूआर की जो वैकेंसी 315 यहाँ पे आरटीआई के रिप्लाई में बताई गई है, उतना ही उस पीडीएफ में भी यूआर की वैकेंसी जितनी शो हो रही है उतनी ही यहाँ पे। इसका मतलब है ये कंफर्म हो जाता है कि जो वो आपका स्क्रीनशॉट पीडीएफ का जो वायरल हो रहा था जिसमें वैकेंसीज आपकी 37,800 कुछ रिपोर्ट की गई हैं, उतनी वैकेंसी आपकी हैं, ये कंफर्म हो चुका है। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ। उसके अलावा और जहाँ जहाँ मतलब वैकेंसी रिपोर्ट की गई, जैसे कैग की वैकेंसी रिपोर्ट की गई वो भी उतनी है जितनी उस पीडीएफ में शो हो रही है। उसके अलावा पीएसए की उतनी वैकेंसी है जितनी मतलब जो आरटीआई के रिप्लाई में आई है उतनी वैकेंसी उस पीडीएफ में भी शो हो रही है। तो कहीं ना कहीं सारा जो डाटा है वो मैच कर रहा है। आप लोग देख पा रहे होंगे कैग का भी आरटीआई का रिप्लाई आ चुका है, जिसमें कैग डिपार्टमेंट में 5992 आपकी वैकेंसी है, जिसमें असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर की 1260 है, तो वहाँ पर भी 1260 ही शो हो रही है। असिस्टेंट अकाउंट ऑफिसर की जो वैकेंसी है वो 202, तो यहाँ वहाँ पर भी जो पीडीएफ है उसमें भी उतनी शो हो रही है। डिविजनल अकाउंटेंट की 765 उतनी ही शो हो रही है, यहाँ पर आ चुका है आपका, ठीक है। ऑडिटर की 2295 उतनी ही शो हो रही है, अकाउंटेंट की 1470 उतनी ही शो हो रही है। उसके अलावा पीएसए का भी आरटीआई का रिप्लाई आ चुका है 19,676 वैकेंसी, तो 19,676 वैकेंसी यहाँ पे पीएसए में है। अब आप लोगों को मैं पीडीएफ दिखा देता हूँ वो, तो आप लोग देख पा रहे होंगे 19,676 आपकी पीएसए की वैकेंसी, डिविजनल अकाउंटेंट की वैकेंसी 765, मतलब पूरा का पूरा जो आपका ये जो पीडीएफ वायरल हो रही थी जिसमें टोटल वैकेंसी 37,836 है, इसमें जितनी भी वैकेंसी हैं उतनी ही आरटीआई के रिप्लाई में भी आ रही। अब आप लोग देखो डिविजनल अकाउंटेंट की वैकेंसी कितनी 765, यूआर की वैकेंसी आप देखो 315 और आरटीआई के रिप्लाई में भी कितनी वैकेंसी है 315। इसका मतलब ये हुआ कि ये जो आपका स्क्रीनशॉट वायरल हो रहा था ये बिल्कुल करेक्ट है और आपकी वैकेंसी इतनी ही है, इससे ज़्यादा ही होंगी, इससे कम नहीं होंगी, यानी कि इतनी वैकेंसी आपकी कंफर्म है। तो ये मान के चलिएगा 10 से 11 गुना बच्चों को क्वालिफाई करेंगे तब भी 4 लाख बच्चों को यहाँ पे मौका मिलेगा। 10 गुना से ज़्यादा ही बच्चे यहाँ पे क्वालिफाई कराए जाएंगे तो 4 लाख से ज़्यादा बच्चों को Mains एग्जाम देने को मिलेगा। तो आपके लिए बहुत अच्छी अपडेट है कि वैकेंसी आपकी बढ़ी है। तो जिन बच्चों के मार्क्स कम बन रहे थे उनको भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, अच्छे तरीके से अपने Mains एग्जाम की प्रिपरेशन करिए। उसके अलावा अगर हम tier-1 result की बात करें तो tier-1 का जो result है वो आपका कभी भी आ सकता है और जब भी result आएगा तो आपका इवनिंग में 5 से 10 बजे के बीच में आपको देखने को मिलेगा। तो आपका जो result है उसकी 26 तारीख को हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे कि result आ जाएगा, लेकिन एसएससी ने नहीं दिया। तो ये मान के चलिए, ये उम्मीद है कि ये जो बचा हुआ वर्किंग डेज है इसमें आपका जो result है वो आ जाना चाहिए। तो result कभी भी आ सकता है, जैसे result आपका आएगा उसके बारे में आपको वीडियो बना के इन्फॉर्मेशन दूंगा। तो लगे रहिए, प्रिपरेशन करते रहिए। बहुत बड़ी अपडेट है आपके लिए, अच्छी खासी वैकेंसी है, अच्छी अपॉर्चुनिटी आपके लिए, इसको आपको मिस नहीं करना है। तो करना क्या है, इस वीडियो को ज़्यादा शेयर करना है। उसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।